ना तुम जानो ना हम। तो स्टार्ट हो गया, चलो। तो क्या आप लोग ये सब बिल्डिंग्स को जानते हैं कहाँ है? ये सारे बिल्डिंग्स हैं Gujarat में। Gujarat हमारे इंडिया का एक ऐसा स्टेट जो कि हमारे कई महान नेता जैसे कि महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, नरेंद्र मोदी और भी बहुत सारे, इन सब की जन्मभूमि है। आज हम उसके medieval history को जानेंगे। मेडिवल टाइम्स में Gujarat का रीजन Gujarat Sultanate के अंदर आता था, जहां muzaffarid dynasty का रूल था। इस डायनेस्टी की स्थापना Zafar Khan ने 1407 में की थी और इसी टाइम पर उन्होंने अपना टाइटल sultan muzaffar shah रख लिया था। Zafar Khan को Gujarat का गवर्नर बनाया गया था जब Gujarat Delhi Sultanate के अधीन आता था, लेकिन 1398 में तिमूर के इन्वेजन के बाद Delhi Sultanate बहुत कमज़ोर हो गया था, जिसकी वजह से कई स्टेट्स खुद को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिए। इसी टाइम पे Zafar Khan ने भी Delhi Sultanate से अपना रिश्ता तोड़ एक नई सल्तनत की स्थापना की, जिसे हम Gujarat Sultanate के नाम से जानते हैं। लेकिन इस नए Gujarat Sultanate को एक असली सल्तनत के रूप में स्थापित किया Ahmed Shah I ने, जो कि Zafar Khan के पोते थे। उन्होंने सबसे पहले नोबिलिटी को अपने कंट्रोल में लिया, एडमिनिस्ट्रेशन को इस्टेब्लिश किया और सल्तनत को एक्सपेंड भी किया। उन्होंने अपनी राजधानी Patan से बदलकर Ahmedabad कर दी, जिसका फाउंडेशन उन्होंने 1413 में रखा था। He was a great builder. उन्होंने 1411 से 1443 तक रूल किया। यूं तो Gujarat Sultanate पे बहुत सारे सुल्तानों ने राज किया, लेकिन Gujarat Sultanate के सबसे पावरफुल सुल्तान थे sultan Mahmud Begarha. उनके राज में सल्तनत अपने चरम पे था। इस टाइम पे Gujarat Sultanate इंडिया का one of the most powerful and well administered state था। यह सल्तनत इतना पावरफुल था इस टाइम कि ये मुग़ल एम्पायर को भी टक्कर दे सकता था। Gujarat Sultanate के पावरफुल एंड प्रॉस्परस होने के पीछे कारण था इसका लोकेशन। ये इंडिया के वेस्टर्न कोस्ट पे स्थित था, जो कि अरेबियन सी से जुड़ा हुआ है। इसी लोकेशन की वजह से Gujarat maritime trade and commerce का एक मेजर सेंटर बन गया था। Gujarat के सुल्तान Persian Gulf, Red Sea, East Africa and South East Asia से बहुत ही क्लोज ट्रेड रिलेशंस रखते थे और इन्हीं वजहों से Surat, Cambay और Bharuch के जो पोर्ट्स थे वो इंटरनेशनल ट्रेड के इम्पॉर्टेंट सेंटर्स में बदल गए। Gujarat Sultanate अपने बेहतरीन आर्किटेक्चर के लिए फेमस है। इस सल्तनत के सुल्तान बहुत बहुत अच्छे बिल्डर्स थे। इस सल्तनत के आर्किटेक्चर में हमें Islamic, Hindu and Jain architectural styles का ब्लेंड देखने को मिलता है, जहां हमें Ahmedabad की जामा मस्जिद में जैन और इस्लामिक आर्किटेक्चर का खूबसूरत मिक्सचर देखने को मिलता है, वहीं rani sipri mosque में हमें हिंदू और इस्लामिक आर्किटेक्चर का यूनिक मिक्सचर देखने को मिलता है। इस टाइम के मॉन्यूमेंट्स के कार्विंग्स, स्पेशली जो पिलर कार्विंग्स थे, वो सल्तनत के बेहतरीन आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट के प्रूफ्स हैं।
मिडिवल टाइम्स में Gujarat कल्चरल और रिलीजियस डाइवर्सिटी का हब था। सल्तनत के ज़्यादातर सुल्तान अपने रिलीजियस टॉलरेंस के लिए जाने जाते हैं, जो अलग अलग रिलीजन के स्कॉलर्स के बीच डायलॉग्स को प्रमोट करते थे। सुल्तान के कोर्ट में भी बहुत सारे पोस्ट पे हिंदू और जैन काम किया करते थे। इस सल्तनत के टाइम पे लिटरेचर भी काफ़ी डेवलप किया। सुल्तानों के लैंग्वेजेस के तरफ लगाव के कारण गुजराती, संस्कृत और पर्शियन लैंग्वेज भी काफ़ी डेवलप किया। बहुत सारे सुल्तानों के कोर्ट पोइट्स पर्शियन के अलावा संस्कृत और गुजराती में भी लिखा करते थे। जितने भी सल्तनत थे, जितने भी किंगडम्स थे, जितने भी राज्य थे, सब कभी ना कभी एंड हो गए। ठीक वैसे ही Gujarat Sultanate भी एंड हुआ। Gujarat Sultanate का डिक्लाइन सिक्सटीन सेंचुरी के तीसरे डिकेड से शुरू हो गया था। इसके डिक्लाइन के पीछे कई सारे कारण थे। इन सब में से मेजर रीजंस था internal strife, external invasions, economic decline और पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी। इंटरनल स्ट्राइफ का मतलब ये हो गया कि जितने भी नोबिलिटीज़ थे वो सारे आपस में ही लड़ रहे थे। जितने भी नोबल्स थे वो आपस में ही लड़ रहे थे कि मैं ज़्यादा पावरफुल, मेरा रीजन ज़्यादा अमीर, मेरे रीजन से ज़्यादा रेवेन्यू मिलता है सल्तनत को। तो ये सारे नोबल्स जो थे वो अपना प्रभाव बनाए रखने के लिए लड़ रहे थे। दूसरा जो कारण था वो था एक्सटर्नल इन्वेजन्स का। एक्सटर्नल इन्वेजन्स मतलब जितने भी पड़ोसी राज्य थे, जैसे कि विजयनगर एम्पायर, बहमानी सल्तनत, मुग़ल एम्पायर, ये सब बार बार Gujarat Gujarat के सल्तनत पे हमला किया कर रहे थे। इसकी वजह से भी उनकी मिलिट्री थोड़ी कम होती चली गई, उनका मिलिट्री पावर कम होता चला गया। तीसरा मेजर कारण था वो था इकोनॉमिक decline. इकोनॉमिक decline मतलब उनका जो रेवेन्यू है, उनका जो फाइनेंस है वो कम होता चला गया। क्यों? क्योंकि Gujarat Sultanate का मेजर जो रेवेन्यू का सोर्स था, मेजर जो फाइनेंस का सोर्स था वो था ट्रेड। जितने भी ट्रेड होते थे उसके ऊपर डिपेंडेंट था। तो जब पुर्तगीज़ आए इंडिया में तो उन्होंने जितने भी मैरीटाइम ट्रेड थे, जितने भी मतलब ट्रेड थे जो कि इंटरनेशनल मार्केट में हुआ करते थे, समुद्री जितने भी सी ट्रेड थे, मैरीटाइम ट्रेड, उन सब पे पुर्तगीज़ ने कब्जा कर लिया, जिसकी वजह से Gujarat Sultanate का जो मैरीटाइम ट्रेड है वो कम हो गया। तो इस वजह से इकोनॉमिक डिक्लाइन हो गया। और जो चौथा मेजर कारण था वो था पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी। इसका मतलब ये हो गया कि Gujarat Sultanate पे जितने भी बाद के रूलर्स आए वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थे, वो बहुत ज़्यादा टाइम के लिए शासन नहीं कर पा रहे थे। आपस में ही कुछ ना कुछ षड्यंत्र रच के अलग अलग सुल्तान को कोई मरवा दे रहा था, कभी कोई मिनिस्टर मरवा दे रहा था, कभी कोई नोबल्स मरा दे रहा था, कभी आपस में ही लड़ रहे थे। तो ये पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी भी एक कारण था। सल्तनत का एंड 1573 में हुआ, जब मुग़ल एम्पायर अकबर ने Gujarat को मुग़ल एम्पायर में एनेक्स कर लिया। जो राजा थे उनको हरा करके वो पूरा रीजन मुग़ल एम्पायर में जोड़ लिया। सल्तनत के जो आखिरी रूलर थे Muzaffar Shah थ्री, उन्होंने खुदकुशी कर ली और इस तरह Gujarat Sultanate एक ग्रेट लेगेसी देकर हमेशा के लिए ख़त्म हो गया।